नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Vivo Y thirty one twenty twenty one versus Samsung Galaxy M thirty one Prime का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Y thirty one twenty twenty one में six point four five inch जबकि M thirty one Prime में six point two seven inch की लेंथ मिलती है, जो कि इकतीस दो हज़ार इक्कीस से कम है। विड्थ की बात करें तो Y thirty one twenty twenty one में two point nine six inch जबकि M thirty one Prime में two point nine six inch की विड्थ मिलती है, जो कि सेम जैसी ही है। बात करें थिकनेस की तो Y thirty one twenty twenty one में zero point three three inch जबकि M thirty one Prime में zero point three five inch की थिकनेस मिलती है, जो कि इकतीस दो हज़ार इक्कीस से ज़्यादा है। अब बात करते हैं वेट की तो Y thirty one twenty twenty one में एक सौ अठासी ग्राम्स जबकि M thirty one Prime में एक सौ इक्यानवे ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि सेम जैसा ही है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Y thirty one twenty twenty one में I P S L C D जबकि M thirty one Prime में super A M O L E D की डिस्प्ले मिलती है। Aspect ratio Y thirty one twenty twenty one में बीस रेशियो नौ जबकि M thirty one Prime में उन्नीस दशमलव पाँच रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो Y thirty one twenty twenty one में six point five eight inches जबकि M thirty one Prime में सिक्स पॉइंट फोर इंचेस मिलती है। Display resolution Y thirty one twenty twenty one में ten eighty by two thousand four hundred eight और M thirty one Prime में ten eighty by two thousand three hundred forty मिलता है। Screen to body ratio Y thirty one twenty twenty one में चौरासी दशमलव सात पाँच प्रतिशत जबकि M thirty one Prime में तिरासी दशमलव नौ दो प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी I density की तो Y thirty one twenty twenty one में चार सौ एक पिक्सेल प्रति इंच जबकि M thirty one Prime में चार सौ तीन पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो इकतीस दो हज़ार इक्कीस में तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि wide angle primary camera, depth camera और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। और M thirty one Prime की बात करें तो इसमें चार कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि wide angle primary camera, ultra wide angle camera, macro camera और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो Y thirty one twenty twenty one में आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और M thirty one Prime की बात करें तो उसमें छह डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं।
अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो Y thirty one twenty twenty one में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि सात डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और M thirty one Prime में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें पांच डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। जी पी यू की बात करें तो Y thirty one twenty twenty one में Adreno six hundred ten जबकि M thirty one Prime में Mali G seventy two M P three मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Y thirty one twenty twenty one में Qualcomm Snapdragon six hundred sixty two और M thirty one Prime में Samsung Exynos nine Octa nine thousand six hundred eleven मिलता है। बात करें रैम की तो दोनों फ़ोन में सेम ही छह गीगाबाइट रैम मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Y thirty one twenty twenty one में अप टू वन टेराबाइट जबकि M thirty one Prime में up to five hundred twelve gigabytes है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो Y thirty one twenty twenty one में Android we eleven जबकि M thirty one Prime में Android we ten Q देखने को मिलती है। Battery Y thirty one twenty twenty one में पाँच हज़ार एम ए एच जबकि M thirty one Prime में छह हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो Y thirty one twenty twenty one में दो कलर्स जबकि M thirty one Prime में तीन कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Y thirty one twenty twenty one six gigabytes RAM एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सोलह हज़ार चार सौ नब्बे रुपीस में मिल जाता है। और बात करें M thirty one Prime की तो वो छः गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सोलह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपीस में मिलता है। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Vivo Y thirty one twenty twenty one में चार फ़ायदे और शून्य नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Samsung Galaxy M thirty one Prime की तो उसमें चार फ़ायदे और एक नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में M thirty one Prime आगे है, मेन कैमरा में M thirty one Prime आगे है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में इकतीस दो हज़ार इक्कीस आगे है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Xiaomi Poco M two Pro है, दूसरा Oppo A sixteen है, तीसरा Xiaomi Mi eleven Lite है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Vivo Y fifty three S four G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।